हेलो दोस्तों स्वागत आप सभी का आपके अपनी इस यूटूब चैनल पे तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं कम्प्यूटर के ऐसे कम बजट वाले कम्प्यूटर कोर्स जिसको असानी से एक ग्रामेंट चेतर का स्टुडेंट एक मिडल वर्क का स्टुडेंट उसको कर सके और कम्प्यूटर कोर्स कम्प्यूटर करने के बाद अपनी इस प्रोफेशनल लाइन की वो सुरुवात कर सके अच्छी जोब उसको मिले और अच्छा अपना केरियर बिल्ट कर सके तो दोस्तो हमारे इस यूटूब जनल के कापी सारे विवर्स ने ये कई बार रिक्वेश्ट करिये भी हमें ऐसा कौन सा कम्प्यूटर कोर्स सीखना चाहिए जिसकी डिमांड एनी टाइम बनी रहती हो यानकि वो कम्प्यूटर कोर्स एनी टाइम ट्रेंडिंग में रहता हो तो दोस्तो आपने बहुत बार यूटूब पे सर्च किया होगा गुगल पे आपने सर्च किया होगा वीजियो हाई पैकेज वाले कम्प्यूटर कोर्स कौन से होते हैं हाई सेलरी के लिए कौन सा कम्प्यूटर कोर्स सिखना चाहिए तो बहुत सारी यूटूबर की वीडियो आपके सामने आ जाती है किसी ने पांस कम्प्यूटर कोर्स के बारे में बताया किसी ने दस कम्प्यूटर कोर्स के बारे में बताया बताने वाले ने बता दिया आपने सुन लिया लेकिन हर computer course के पीछे सचाई कैं यह आज तक किसी भी यूटूबर ने आपको नहीं बता ही होगी जो आज आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ तो दोस्तो अगर आप भी computer course के इस professional line में जुड़ना चाहते हो तो इस वीडियो को आपको पूरा complete देखना होगा तभी आप इसको proper समझ पाओगे भी आपको किस लेवल का computer course अज़िए जो आपके in future काम आसके है किसी के कहने पे या किसी का YouTube वीडियो देखने से अगर आपको प्रोब्लम खड़ी हो सकती है तो दोस्तो इस वीडियो में जो हम computer course के बारे में आपको बताने वाले हैं ये को जुरूरी नहीं है जो हम आपको बता रहे हैं वोई आपके काम आएंगे बागी सब बेकार हैं हर computer course अच्छा होता है लेकि हम जिस community course के बारे में बात करने वा की या फिर हाई-फाई कंप्योटर कोर्स की तो एक ग्रामिन छेतर का एरिया का जो लड़का को स्टूडेंट या फिर एक मिडल अवर का जो स्टूडेंट है वो नहीं तो कोई हाई-फाई यूनिवर्स्टी के अंदर एडमिशन ले सकता और नहीं कोई वो घर से 500-700 आपको पॉपिक हम बताने वाले हैं जिसकी सचाया आज तक किसे नहीं नहीं बताई होगी वो है विजो भी लाइन आपने स्लेक्ट करेंगे करनी है जैनि कि जिस कप्यूटर लाइन चेतर में आप जाना चाहते हो तो सबसे पहले आपको अपना मन बनाना पढ़ेगा पिर आप कौन सी लाइन को सेलेक्ट करना चाहते हो जैसा कि इस वीडियो में हम नहीं जो को सेलेक्ट किये उसमें जैसा कि अकाउंट का कॉर्स ठेख सकते हो उसके तो लोगजध के साथ मिल जैए और पिर अपको को तो आपकी उसके अंदर मनलब आगी ग्रोफ होने की समावना बहुत जाद होती है तो दोस्तो सबसे पहले आपको अपना मन बनाना पड़ेगा भी आपको कौन सा लाइन सेलेक्ट करनी है अब मालेजिए आपको अकाउंट की फिल्ल में जाना है तो अब मैं अगर आपको कहता हूँ भी आप वेब डिजाइन का कोर्स सीख लो वीडियो एडिटिंग का कोर्स सीख लो या फिर आपको ग्राफिक डिजाइन का कोर्स सीख लो तो मेरे कहने से या किसी के यूटूब वीलियो देखने से अगर आप कोई कोर्स को सेलेक्ट करते हो तो बहुत ज़्यादा आपको प्रोबलम खड़ी हो जाती है आगे जाके तो सबसे पहले इंपोर्टेंट बात यह आपको अपना मन बनाना पड़ेगा सेकंड बात कम्पिटिशन आपको हर लाइन में मिलेगा अब ऐसा नहीं है भी आपने कोई कोई कोर्स कर लिया हो सेर्टिफिकेट आपके पास में है और आपको जाती जोब मिलेगी तो दोस्तों मेनत करनी पड़ेगी लोग कहते हैं भी गोर्मेट जोब आसानी से नहीं मिलती मैं कहते हूँ प्राइवेट जोब भी आसानी से नहीं मिलती इसके लिए भी आपको संगरस करना पड़ेगा अपना 100% आपको करके दिखाना पड़ेगा तब private sector में जाके आपको job मिलेगी चे आप low budget वाला कोई course सीखलो चे आप high budget वाला course को इसीखलो competition आपको हर line में मिलेगा तो कहने का मतलब ही हो गया जो भी आप जिस line में फिल्ड में आप रुची रखते हो जहाँ पर आपका interest है वही आप starting में computer course को आप select करना अब कई बार ऐसा होता है भी आपने साथ के साथ account भी course सीख रही हो आप साथ के साथ होते हैं तो मैं कोई video editing में भी expert हो जाऊं मैं website design बनाने में भी expert हो जाऊं अगर आपने शुरुवात्ती की दुनों के अदर ये कापी सारे course के अंदर आपने हाँ डाल गिया तो बहुत मुश्किल हो जाएगी आप एक में भी काम्याब नहीं पहुएगी ये मेरा experience करता है तो दोस्तों अगर आपको एक line चुनिए तो सबसे पहले आपको उसके उपर focus रखना पड़ेगा मानीची आपने को वीडियो एडिटिंग का कुर्स सीखना है जिसके डिमांड आने वाले time में बहुत जादा रहने वाली है क्योंकि हर जग आपको उनलाइन course पर करा सेल हो रहे है तो वीडियो एडिटिंग की जुरूरत होती है हर एक YouTube क्रेटर को भी वीडियो एडिटिंग की जुरूरत होती है तो एक वीडियो एडिटर का काम भी बहुत ही अच्छा खासा रहने वाला है आगे वाने वाले time में तो दोस्तों मानीची आप वीडियो एडिटिंग का कोर्स सीखरी हो और मैं आपको के तो आप साथ के साथ सकस हो पाओगी अगर आपने दो से ज्यादा या तीन से ज्यादा आपने कोई कोर्स एक साथ करने की सुरुवात कर ली तो आप कही के भी नहीं रहोगी तिन्नों भी नहीं सीख पाओगे अगर आपने तीन कोर्स की सुरुवात करी है तो तो कहने के मतले हो कि आपको एक कॉर्स के साथ सुरूआत करनी है। उसके पास सबसे ज्यादा जो important है, जो कॉर्स आप सेख रहे हो, उस कॉर्स को सीखाने की जो सुवीदा है, वो क्या आपके area के अंदर है या नहीं है, ये सबसे ज्यादा important है। माली जी आपके कोई 15-20-20-20-30 km के अंदर एरिय के अंदर वो सुईधा आपके पास है सिखाने की तो वो आपको सबसे ज्यादा बेटर रहेगी अब सबसे ज्यादा लोग आपको नेगटिव करने बाले बहुत मिलेंगे नेगटिव का मतलब हम माली जी आपने कोई वीडियो एडिटी का कोई कोर्स सीख रहे हुए और आपका कोई फ्रेंड्स आपके कोई रिलेटिव आपको मिल गए तो क्या बोलेंगे अर भाई काम हस गया दो क्यों कर रहा है मैंने कॉर्स कर रखा है मेरे भाई ने कर रखा है उसने कर रखा है सभी फरी बेटे है सभी फरी बेटे है इसका मालब वो नहीं वो कोई परफेसन वेकार है परफेसन बहुत अच्छा है सारी दुनिया कर रही है लेकिन कंडिसन यह होती है वि उसको सीखने की जो सुरुवात है वो आपने कैसे करिये है अगर आपकी सुरुवात ही अच्छी नीवी है आपके जो कोर्स करिये है उसके नीवी आपने अच्छी तरीके से ने रखिये है तो उपर का डांचा भी आपका कभी भी डैस सकता है तो professional कोई भी बुरा नहीं है आपको बसरते उसको सुवात है जो अच्छी तरीके से सीखने पड़ेगी यह मेरा experience है यह मेरी personally आपके लिए तो आप लोगों को बातों को आपने नज़र अंदाज करना पड़ेगा दूसरी बात सबसे पहला focus आपका रहेगा और उसके बात सबसे ज़्यादा जो important आती है जिस institute से आप कोई course कर रहेगा चैसे आप किसी भी लाइन का course करो उसके पहले आप उसकी market से feedback और से लो क्योंकि अगर आप किसी institute पर जाके अगर आप बोलोगे भी मुझे यह course करना है तो institute भाड़ा आपको कभी ना नहीं करेगा भी हम यह course आपको नहीं करवाएंगे क्योंकि उनका काम में करवाने का अच्छा कराएं बुरा कराएं वो हो जाते हैं लेकिन उनका काम है वो आपको हां करेंगे लेकिन वो किस तरीके से करवाते हैं उनका करवाया आपको समझे में आएगा कर नियाएगा उनका आगे क्या मलब उनका opportunity रहती है तो ये सब कुछ आपको market की feedback से मिलने वाला है तो आपको ये बात भी अपने folks पे रखने पड़ेगी ये market के feedback आप उनकी अवसे ले उस institute की उसके बाद ही मन बनाके और एक line को select करके आप उस course पे द्यान दीजिए पुरा practical तरीके से सेखिए सुरुआत आपको अच्छी तरीके से करनी है प्रैक्टिकल तरीके से करनी है क्योंकि अगर आप theoretical ज़्यादा नहीं करोगे और practical आप ज़्यादा नहीं करोगे तो भी आपको आगे जाके दिक्कत होएगी क्योंकि हर जगे experience मांगा जाता है पिर आपको काम करने का कितना experience है अगर वोई चीज़ें आपने practical तरीके से पहले सेखिए होगी तो आगे जाके आपको problem face करने को नहीं पड़ेगी तो दोस्तो इसलिए आपको एक course को select करना पड़ेगा ज़्यादा course में हाथ मन डालना इसा course के मन डालना जो आपके area के अंदर available ही नहीं है तो ये बहुत ज़्यादा important है तो इसलिए मेरी ये request है भी आप एक course को select कीजी अब जो भी हम इसके computer screen के हम जाएंगी तो उसके बाद आपको बताएंगी भी कौन सा course करोगे तो वहाँ पर आपको क्या कुछ सीखने को मिलेगा और वहाँ पर आपको course करने के बाद में किस type की job आपको मिलेगी तो दोस्तों वीडियो के आपको पसंद आ रही हो अगर आपको लग रहा है भी इस वीडियो में कुछ knowledge है तो इस वीडियो का से जरूर कर दीजिएगा क्योंकि ये वीडियो आपके साथ साथ आपके फ्रेंट्स के आपके रिलेटिव के भी कहिन की जरूर काम हैगा तो दोस्तों अब हम चलते हैं हमारी सक्रीन की तरफ जहां से हम आपको पूरा सेटाप के साथ दिखाएंगे भी आपको कौन सा कुर्स करोगी क्या कुछ सीखना पड़ेगा किस तरीके से सीखना पड़ेगा और सीखने के बाद उसमें जोग की उप्सिनिटी क्या रहती है तो चलते हैं डेश्टॉप की स्क्रीन की तरफ अगर आप इस चैनल पर पहली बार आयो तो इस चैनल को जुरूर सब्सक्राइब कीजिए नोटिपिकेशन बेल को प्रेस करके और पर जुरूर क्लिकेजिए तो दोस्तों अकाउंट और टेक्सिशन का कॉर्स उसके लिए आपको मैनूल अकाउंटिंग को आपको सही प्रैक्टिकल तरीके से सीखना पड़ेगा और उसके बाद में जो सबसे ज़्यादा पॉपलर अकाउंटिंग के सॉफ्ट्वेर है जिसा के टेली प्राइम सॉफ्ट्वेर हो गया है बीजी काउंटिंग सॉफ्ट्वेर हो गया इसके अलावा बहुत सारे ऐसे accounting software है जो trending में भी चल रहे हैं लेकिन आपको सबसे मस्ट जो अगर आपने टेली या बीजी जैसे accounting software पर अगर आपने practice कर लिया है account को, manual accounting को सीखने के बाद में तो आप कोई भी accounting software है उसको easy से maintain कर सोगे बट आपको इनको अच्छी तरीके से समझना पड़ेगा टेली software को, बीजी software को और उससे पहले सबसे ज़्यादा important है manual accounting को practical तरीके से सीखना और खुद करना उसके बाद में उसी की practice आपको टेली बीजी जैसे या उसके अलावा जो भी accounting software आप सीख रहे हो उसके अंदर practice करनी उसके बाद में आपको taxation का भी knowledge आपको साथ के साथ लेना होगा जब आप manual accounting सीख रहे हो जैनकि GST क्या चीज़ा है, GST का input क्या होता है, output क्या होता है TDS क्या है, TCS क्या है, income tax क्या है, किस तरीके से tax की calculation होती है TDS का rule क्या होता है, TCS के क्या rule होते है तो इन सब के बारे में आपको deeply और practically knowledge लेना पड़ेगा उसके बाद में books finalization किस तरीके से करी जाती है उसके साथ साथ आपको Microsoft Office का भी knowledge होना जुरूरी है जिसके अंदर Microsoft Word हो गया, Microsoft Excel हो गया इनके बारे में काफी अच्छी जानकर ये आपको होनी चीए क्योंकि competition का time है तो आपको practically सीखना पड़ेगा और पूरा सीखना पड़ेगा आद्य दूरे सीखे से काम नहीं चलेगा ये आपको मैंने पहले ही बता दिये competition हर लाइन में है पूरा practically और professional तरीके से आपको सीखना पड़ेगा तो ये तो था हमारा accounting और taxation course जो सबसे ज़्यादा trending में रहता है और इसकी demand anytime बनी भी रहती है तो सबसे ज़्यादा इसी course को recommend करते हैं आजगर जो भी किसी से अगर आप पुछोगे तो सबसे ज़्यादा accounting का course ही आता है तो आपने बहुत बार देखा होगी आप टेली सीख लो टेली से ने आपको टेली से पहले manual accounting वेकरा की भी जुरूर practice करनी पड़ेगी उसके बाद graphic design दूसर ग्राफिक design course के अंदर आपको जैसे coldra के software होगी Photoshop होगी आप digital advertisement कोई company वेकर आप job करते हो तो वहाँ पर आपको banner वेकरा बनाने आने चाहिए उनके company के poster वेकरा आपको बनाने आने चाहिए तो यानिकि यह सब कुछ आपको coldra के software में Photoshop वेकरा में आपको अच्छी तरीके से practical तरीके के साथ आपको सेखना पड़ेगा उसके बाद आप logo designing वेकरा की करना आपको आना चाहिए क्योंकि अगर आप काफी सारी ऐसे company होती है जो online logo बनवाती है उसके payment आपको देती है तो अगर आप online logo वेकरा सेल करते हो logo बनाना आपको अच्छी तरीके साथा है बड़ी आप design उसका कर लेते हो तो भी आप अच्छी खासी earning उनसे कर सकते हो उसके बाद में photo editing वेगरा mixing वेगरा photo करनी हो तो यह सब कुछ आपको Photoshop में सेखने को मिलेगा क्योंकि इसका भी अच्छा खासा मलब career आप इसे में बना सकते हो photo editing में mixing करने में तो यानि कि यह सब कुछ आपको graphic designing के course में सेखने को मिलते हैं तो सभी को आपको practical तरीके से सेखने को पढ़ेंगे तब भी आप इनके अंदर अच्छे खासी earning कर पाऊगी अच्छे खासी company में आपको उसकी job आपको मिल पाएगी तो तीन नमबर कोर्स है उसके बाद में video editing skill तो दोस्तो video editing का भी सबसे ज़्यादा क्रेज इस वक्त चल रहा है आगे आने वाले भी time में रहेगा तो इसके लिए सबसे ज़्यादा जो software जो use होते हैं उसमें जैसा कि filmora हो गया Adobe Premiere Pro का software हो गया और इसके अलबा भूत सारे video editing के software आते हैं तो यानिकि अगर आपने किसी एक या दो आपने video editing के software आपने सेख लिए तो software लगबग सारे सेमसी होते हैं उसमें को ज़्यादा difference नहीं होता आप सभी में easy तरीके से कर पाऊगे क्योंकि अब इसके जुरूरत कांपे पढ़ती है अब सबसे ज़्यादा कि जैसे कोई YouTuber है जो की education के जो video मनाते हैं बहुत सारे ऐसे teacher होते हैं video अच्छे खासी मना लेते हैं वो बट उनको editing करना नहीं आता यानि कि वो editing उनको technical इतना ज़्यादा हो मजबूत नहीं होते ताकि वो अच्छी तरीके से इसको editing कर पाए तो उसके लिए भी बहुत सारे ऐसे teacher हो जुन्होंने मलब video editor को होते हैं उनको हायर करके रखा होता है या फिर वो अपना video किसी को send कर देते हैं वहां से editing करके मंगवा लेते हैं तो ये video के अंदर आपको video editing के अंदर यूटूबर जो education के जो video बनाते हैं वो अच्छे का से इसको हायर कर लेते हैं उसके बाद में सबसे ज़्यादा जो आजकल करें चला है जैसे के comedy video आ गया है तो कापी सारे ऐसे लोग भी है जो की video को शूट कर लेते हैं बट उनको editing नहीं करने आती तो वो भी किसी से करवाते हैं तो आप उनका video editing भी skill अपना मजबूत कर सकते हो वेडिंग एडी तो editing यह तो सभी को पता है चली रहे क्याकि आप किसी भी साधी function के तो आप वहां से अगर को भी video शूट हो गयता है उसकी editing अगर आपको करनी आती है तो अभी आप अच्छी खासी वेडिंग उनकी जो editing करके वीडियो की अच्छी खासी पैसे यहां से भी आप कमा सकते हो बट आपको अच्छी तरीके से प्रफेशनल तरीके से और प्रैक्टिकल तरीके से सिखना पड़ेगा दोस्तों अब हम उन्ही कोर्स के बारे में बात कर रहे हैं जो एक छोटे से चोटे सेर के अंदर यह एविलेबल हो जाते हैं यहां तक कि अब तो ग्रामिन शेतर के अंदर यह सब कुछ चलने लग गया है तो सब कुछ आपको नजदीक आपके नियर भाई के अंदर यह अपको डाला है तुक्ति असे चांव और ओगया उन्हों को आपको रिपेरिंग करना आप सीख सकते हो या उनको आप आप एसेंबल करना सीख सकते हो, हाड़वेर से समंधी, जो भी मलब प्रोडेक्ट और कोई भी चीज हो, उसको सई करना, कंप्यूटर से रिलेटेट से समंधी तो अगर वो चीज अच्छी तरीके सिख लेते हो, किसी अच्छे इंस्टूट के साथ सिख लेते हो, प्रैक्टिकल तरीके के साथ सिख लेते हो, तब भी आप अच्छी खासी अरनिग कर सकते हो, क्योंकि हम ये जो कोर्स के बारे में बात कर रहे हैं, ये कोर्स आपको किसी कमपनी में जॉब के लिए भी काम आएंगी, पलस आप अपना इनका personally भी एक मलब develop अप इसका खड़ा कर सकते हो परसनली भी आप इसके एक मलब company बना सकते हो जैसा कि starting हम बात करें अमा लिजे आप taxation और accounting का आप course सेह रहे हो तो आप किसी company में जोब भी कर सकते हो और आप अपना personally office करके भी आप अपने client है जो जोड सकते हो वहां से आप एडवाइजर के रूप में work कर सकते हो इसी तरीके से graphic design तो आप इसके लिए भी किसी company में भी आप job कर सकते हो इसके साथ आप अपना OPCP भी आप बिल्ड कर सकते हो जहां पर आप बेट के एक जगे और फिर अपना personally setup भी बिल्ड आप कर सकते हो इसी तरीके से hardware का भी आप अपना setup बिल्ड कर सकते हो या किसी company में जो भी कर सकते हो इसके अलाबा website या फिर application developer जो mobile के app आते हैं यह थोड़ा साथ एक technical है यूनिवरस्टी की आपके पास एजू के रिसूर्ण ची है उसके जाती है एक बढ़िया developer के पास भी आपको एप बनाने का तरीका होना चाहिए अच्छा खासा professional तरीके से आप बनाना जानते हो तो इसका भी demand आने वाले time में सबसे ज़्यादा है लेकिन इस course की अगर बात करें तो यह थोड़ा सा अपर चारों के बजाए यह technical course है क्योंकि कि इसके लिए आपके पास अच्छे खासी education भी होनी चाहिए और यह आपको professional और practical तरीके से सीखना है तो हो सकता है आपको यह अपने area के अंदर local area में ग्रामिन चेतर के अंदर या छोटे सहर के अंदर इसके सुवीदा ना मिलती हो इसकी सुवीदा ना मिलती हो लेकिन almost इ इसके लिए आपको थोड़ा सा हो सकता है पैसा भी थोड़ा सा ज्यादा खर्च करना पड़े या फिर आपको अच्छे खासी university या फिर अच्छे खासी बैंगे इंस्टूट होते हैं सिखाने वाले वह आपको select करने पड़ सकते हैं तो लेकिन अगर आपने यह course कर लिया त तो दोस्तों अब बात जैसे कि मैंने पहले बताया तो बहुत सारे लोग आपको negative करने वाले भी बहुत मिलेंगे नकर आप सोच मग आपकी दिमाग में डालने की कोसिस करेंगे लेकिन आप उनको सभी को नजर अंदाज करना पड़ेगा तब ही आप success हो पा होगे अगर बातों में आगे ये कोर्स आपके कुछ काम कर नहीं है ये कोर्स मेरे फ्रेंट ने कर रखा है वो कुछ काम कर नहीं लगा हुआ कई भी नहीं गर पे फरी बैठा हुआ है तो ऐसा अगर आप सोचोगे उनकी बातें सुनोगे तो आप भी negative हो जाओगे बट आपको feedback आवस्य लेनी है आपको इनके बारे में सर्ज करना पड़ेगा ये कोन से कोर्स में सबसे जादा जोब की opportunity रहती ए हर computer course में जवकी opportunity है इसके अलावा बहुत सारे और भी computer course है है लेकिन हमने जिन computer course के बारे में बात करी है न वो हमने उनी course के बारे में बात करी है जिसको एक middle वरकर जो student अब भी कर सकता है ग्रामेंट शेतर का भी student इसको कर सकता है क्योंकि उसके नजदीक 15-20-30 km area के अंदर ये सुविदा सिखाने वाले institute की मिल जाती है क्योंकि अब website designing वेगरा course ये हर जगें available नहीं होती इसके लिए हो सकता है आपको थोड़ा सा बड़ी city के अंदर जाना पड़ सकता है तो दोस्तो आई होप कि आज की इस वीडियो से जुरूर आपको कुछ knowledge मिला होगा वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो please वीडियो को like देके जुरूर जाना